नमस्कार दोस्तो मैं विक्रम सिंग और आप देख रहे हो Welding Technology तो दोस्तो मैं आज आपके सामने एक आए लैक्ट्रोड लेके आया हूँ जिसके बारे मैं आपको डिफाइं करूलगा कि वो है और क्याFI इसको यूज़ किया जाता है तो दोस्तो आज तो बारे में पूरा जाने, नॉलिज ले, आईए दोस्तों देखते हैं इस के बारे में, तो आईए दोस्तों देखते हैं इस इलेक्टरोड के बारे में, और ये इलेक्टरोड क्या है, कैसे इसको यूज करिया जाता है, वो सारी चीजे, तो दोस्तों जो हम इलेक्टरोड देख तो इसके बारे में समझना है हमें कि यह है क्या तो पहले मैं इलेक्टरोड के बारे में define करना चाहता हूँ जो इलेक्टरोड होती है उसके बारे में पूरा यहां पे दिया हुआ है यह हमारी एक Elector导 बनाई हुई है जिसमें मैंने इस सिस्टे में बनाई हुआ है एक कौर वायर जिसको आफ हॉल्डर में फसाते हैं इसे कौर वायर बोलते हैं उसके बाद इसके उपर जो मसाला चड़ा होता है जिसे फलक्स बोलते हैं तो फलक्स क्या काम करता है वो भी इस इलेक्टर के बारे में इसमें देखेंगे लास्ट में कि क्या है ये चीज उसके बाद ये लास्ट में जो आते हैं ये से बोलते हैं टेप जिसे हम जॉब से टच करते हैं तो ये हो गई टेप तो दोस्तों आईए देखते हैं हम कि एक ल दिजिट का आपना-पना काम है तो इसमें जो पहलीसिर दे रख़ी है इसमें 110 जो दिया हुआ यह तो फस्छट रिफंद जरो इस नियुकन In हरे है तो इसकी किता गई होगी वह तो जो है उसके लास्ट में डिरक वह बतारही है कि इसमें प्लक्ट कॉंट कितना होगा हो सारी चीजे कौन सा current हम यूज करना वो सारी चीजे इसमें दिखाया हुआ है इसके बाद हम देखते हैं कि एक एक्जमपल लिया है हमने E11018 E11018 इलेक्टरोड है इसके बारे में हम इससे डिफाइन करेंगे है क्या इलेक्टरोड तो E का मतलब होता है जो ये electrode है वो extrusion method के द्वारा बनाया हुआ है ये जो electrode है extrusion method के द्वारा बनाया हुआ है और इसके बाद जो digit आता है ये letter तो अपना ये की है तो उसके बाद ये digit चालो हो जाते है 110, 180 तो 110 जो है अब इसमें ये जो दे रखे हैं 3 digit, 110 तो 110 दिखा रहा इसमें 10 size strength 10 size strength means जो इसकी ताकत है एक electrode की एक इंच welding करने पर इसका जो PSI बनेगा pressure square per inch के according इसमें pound के इसमें इसकी strength बनेगी तो इसको जो multiply करेंगे 1000 से तो उसके बाद इसका जो strength आ जाएगी वो 1100 PSI बन जाएगा pound square per inch के according इसके बाद इसमें हम देखते हैं और आगे क्या है दोस्तों फिर इसके बाद देखते हैं इसमें जो 4th digit है वो दिखा रहा है हमारा कि इस electrode से हम all position में welding कर सकते हैं इस electrode को all position में welding कर सकते हैं last की जो digit है वो 8 8 digit दिखाता है types of flux flux कौन सा इसमें यूज़ करना है वो सारी चीज़े तो इस फलक्स से हम इस फलक्स में हम क्या करते हैं low hydrogen type electrode यूज़ करते है low hydrogen plus iron powder mix होता है इस electrode के उपर इस electrode में क्या होता है low hydrogen type plus iron powder mix होता है और उसका paste बना कर इस electrode पर चिपकाया जाता है और इस त्रक्र में पडोलकों से क्या होगा वो विल्ण दिर्खते हैं तो इसमें जो सेकंडिरी asks to do नंबरल्ट्व दिया हुआ कि इस एल्डिन करेंगे तो पैनिट्रेशन मिडियम आएगा इस एल्ट्रिसल हो cynतर्शे से होगा वो medium type काएगा और इसमें जो current है current हम AC DCEP यूज़ करेंगे AC मिस alternating current और DCEP मतलब direct current electrode positive में इसमें जो quality हम यूज़ करेंगे electrode को positive पे रखना पड़ेगा अब electrode को positive पे रखते हैं तो reverse quality यूज़ होती है इसके अंदर तो इस electrode को आप यूज़ यहां करना पड़ता है तो दोस्तों इसमें यह आप समझगे होंगे कि electrode क्या work कर रही है कैसा इसका code को पढ़ा जाना है वो सारी चीज़ें इसके बाद आता है storage of electrode कि electrode को कैसे स्टोर करना चाहिए मैं उन्हें लास्ट वीडियो में भी बताया था एक बार फिर दुबारे रिवाइज करा देता हूं कि electrode हमेशा इसको store करने के लिए एक सूखेस्तान पर रखना है electrode को नमबर टू है कि the package must be kept raised from the floor कि जो इसके package है तो फिर गिया यह多少 एक या two foot कि उंस्चाई पर रखना जरूरी है कि इसके बाद जो storage किया गया है इस electrode को store करने के लिए एक सूखेस्तान पर रखना है और इसके मैं क्या करना है कि electrode को dry place पर रखने के बाद अगर electrode नमी पकड़ लेती है कई बार नमी पकड़ लेती है तो electrode तो उसको क्या करना है कि electrode को job पर कुछ second के लिए touch करके रखें जैसे electrode हीट हो जाएगी तो उसमें से नमी एमोश्चर दूर हो जाएगा जिससे दुबारा आप इस electrode को अच्छे से चला सकते हो तो दोस्तो आसा करता हूँ आपके यह समझ में आया होगा वीडियो मेरे पसंद आई होगी तो दोस्तो आई होप आपको यह पसंद आई यह वीडियो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ना करने भूले थैंक यू थैंक फॉर वाचिंग